कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आप ही के अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं FCD versus SVW full stats plus info from the Frankfurt T10 league. दोस्तों आपको बता दूं ये मैच आपको सेमीफाइनल से पहले एक लास्ट मैच देखने को मिलेगा ग्रुप स्टेज का, और उसके बारे में भी हम बात करेंगे कौन सी स्ट्रॉन्ग टीम है, किसको क्वालिफाई करने के लिए क्या करना है। आपने सबसे पहली चीज़ जो करनी है हमारे टेलीग्राम में जुड़ जाना है। वो आपने कैसे जुड़ना है, इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन आपको मिलेगी, इसी वीडियो में चले जाओ नीचे, वहाँ डिस्क्रिप्शन में जाओ, डिस्क्रिप्शन में ब्लू कलर का आपको लिंक मिल जाएगा, उसी के थ्रू आप हमारे टेलीग्राम पे आ जाओगे। ये एकमात्र जरिया है हमारे टेलीग्राम पर जुड़ने का। चौहत्तर हज़ार चार सौ यानी seventy four thousand four hundred लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं, आप पीछे ना रह जाओ, आप भी आ जाओ। इसके अलावा कोई जरिया नहीं है जुड़ने का, इसी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक इसी वीडियो के नीचे। अगर मैं आपको बता दूं यहाँ के ग्राउंड पे अभी तक पांच मैच हुए हैं, जिनमें से दो चेजिंग टीम जीती है, तीन बल्लेबाजी करने वाली जीती है। नॉर्मली रन्स कम बन रहे हैं ईसीएन टी टेन में, लेकिन जो येवली टी टेन है फ्रैंकफर्ट, इसमें ज़्यादा रन देखने को मिल रहे हैं। ग्राउंड जो है फ्रैंकफर्ट क्रिकेट ग्राउंड है। आपको बता दूं यहाँ पे टी टेन की तरह ही आर्टिफिशियल विकेट्स यूज़ हो रही है, न्यूट्रल विकेट रहेगा, लेकिन यहाँ पे क्या है कि रन्स बन रहे हैं क्योंकि एक तो ग्राउंड छोटा है और कैचेस छूटेंगे यहाँ पे। कैचेस क्यों छूटेंगे? क्योंकि बाहर का जो सरफेस है वो अनइवन सा है, प्रॉपर ग्राउंड नहीं है जहाँ ग्रास होती है, थोड़ा मिट्टी टाइप वाला सरफेस है और अजीब सा है थोड़ा। बट हाँ रन्स देखने को मिल रहे हैं क्योंकि ये थोड़े प्लेयर्स बेहतर हैं, बेहतर क्वालिटी का खेल रहे हैं थोड़ा नॉर्मल ईसीएन से। अगर मैं आपको बता दूं S V S V W की टीम के लिए ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट है अगर उनको क्वालिफाई करना है। ये अभी तक देखो छः टीम्स हैं, दो दो ग्रुप बने हुए हैं, तीन तीन टीम्स के, तो दो ग्रुप्स में से एक ग्रुप खत्म हो चुका है। ये जो लास्ट मैच है ये सेकंड ग्रुप का है। एस वी डब्ल्यू इसमें थर्ड पोजीशन पे है, यानी सेमीफाइनल में रेस से बाहर है अभी। अगर इनको क्वालिफाई करना है, इनको आज का मैच पचास रन से ऊपर से जीतना है, काफ़ी अच्छी मार्जिन से भी हराना है। मतलब वो मार्जिन एग्जैक्ट मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन हाँ इतना जरूर पता है इनको जीतना है और एटलीस्ट चालीस से ऊपर रन से तो हराना ही है। और सामने की टीम बहुत तगड़ी है भैया, सामने की टीम में स्ट्रॉन्ग प्लेयर भी है, तो एस वी डब्ल्यू के लिए बहुत बड़ी चुनौती है ये मैच जीतकर अगले राउंड में क्वालिफाई करना। ये मेरे हिसाब से ये मैच में क्वालिफाई नहीं कर पाएंगी। S V V S बिदन eighteen ninety nine इनके टीम का नाम है। अगर मैं आपको बता दूं इनके लिए बारह प्लेयर हैं और उन्हीं में से कोई आपको खेलते दिखेंगे। इनकी टीम का नाम ना इनको जदरान यूनाइटेड रखना चाहिए था, क्योंकि आप देखोगे टीम में इतने सारे जदरान हैं। बाकी अगर आप देखोगे तो कल के मैच में यही इनका ऑर्डर रहा था, इब्राहिम जदरान आए थे जीरो रन की एक बॉल में, मलिक जदरान चार रन दो बॉल में, फयाज खान काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं एक्चुअली, उन्होंने बॉलिंग से बहुत गंद पाया, मतलब अगर रन खाली है उन्होंने दो ओवर चौंतीस पे जीरो, लेकिन बारह रन उन्होंने किए चार गेंद में, जिसमें दो छक्के शामिल थे। नजरुल्ला जदरान जीरो, खालिद खान जीरो, लेकिन दोनों ने ओवर भी डाले हैं, देख के चलिएगा। खालिद खान का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, कल जितने हैं नेगेटिव पॉइंट इन्होंने दिए जीरो यहाँ पे और यहाँ नेगेटिव, वो अलग बात है, लेकिन इनका रिकॉर्ड अच्छा है। शाहान आगा दस रन दस में से, अमीन खान चौदह रन चौदह में से, इमानुल्लाह जदरान नौ रन नौ में से, तो सब सौ के स्ट्राइक रेट से खेल रहे थे और दो ओवर सत्रह पे एक। अब्दुल्ला जदरान है पच्चीस रन किए ग्यारह बॉल में, यानी कि बल्लेबाज से ज़्यादा तो यही रन कर गए जो बॉलिंग सेक्शन में गिवन है, और वन ओवर फोर्टीन पे जीरो। जावेद खान ने जीरो किया, एक्चुअली ऑलराउंडर में गिवन है, काफ़ी नीचे आए। और मोमीन जदरान ने फोर नॉट आउट किए फोर बॉल्स में, दो ओवर बाईस पे एक टीम के कैप्टन। अगर आप देखोगे मोहम्मद रहीमी ठीक ठाक रिकॉर्ड रखते हैं, ये आपको बेंच पे दिखेंगे। एक बार मैं आपको पूरे इनके स्टैट्स दिखा रहा हूँ, जो मुझे क्रूशल प्लेयर लगेंगे मैं उन पर रोकूंगा भी। जैसे कि मेरा सबसे पहले क्रूशल प्लेयर आ गए हैं यहाँ पे खालिद खान जदरान। कल के मैच में इन्होंने जीरो किए, बॉलिंग में नेगेटिव दिए, तो कोई इनको ले नहीं रहा, आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। रीज़न क्या है कि चार मैच में 119 रन भी हैं, हाईएस्ट 48, एवरेज 30, और चार मैच में पांच विकेटें भी निकाली हैं तेरह ओवर करके टी ट्वेंटी में। और ओडीडी रिकॉर्ड देखोगे तो और भी अच्छा है, चौके पैंतालीस, छक्के छः, सेंचुरी एक, हाईएस्ट एक सौ सत्रह और तेरह मैच में अट्ठाईस विकेटें। ओडीडी रिकॉर्ड भाई का ब्रिलियंट है। और अगर आप 2019 में देखोगे एक ही मैच खेला जिसमें पैंसठ रन करके चार विकेटें ली थी। तो खालिद खान जदरान को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, कल फेल हुए हैं लेकिन हो सकता है आज आपके लिए अच्छे रहें। एज नॉर्मल प्लेयर ट्राई करना है तो वो थोड़ा सेफ रहेगा, अगर आपको हायर रिस्क लेना है आप कैप्टन तब करेंगे। जावेद खान है टीम के ठीक ठाक ऑलराउंडर है, कल काफ़ी नीचे आए थे, मतलब बॉलिंग के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं। अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे तो इन्होंने एक फिफ्टी भी लगा रखी है, तो इससे साबित होता है कि नहीं इतने ख़राब भी नहीं है। बट हाँ, मैं इनसे बेहतर सजेशन दूंगा फयाज खान नसेरी, क्योंकि कल भी आपको सब देखे थे जावेद खान के साथ, मैं फयाज खान साथ था। छः मैच में एक सौ अड़तीस रन, हाईएस्ट साठ not out, average sixty nine, strike rate two forty eight, पचास एक, चौके दो, छक्के पंद्रह। बहुत तगड़े प्लेयर हैं बल्लेबाजी से, देख लिया आपने। छः मैच में बाईस ओवर और बारह विकटें, तो आप देख रहे हो कि बॉलिंग भी कर रहे हो ऑलमोस्ट हर मैच में, बॉलिंग के साथ साथ आपको ये बल्लेबाजी भी दे रहे हैं अच्छी खासी, तो भैया इनको तो ट्राई करना पड़ेगा। दो सौ ढाई सौ का स्ट्राइक रेट है, कल भी आपने देखा चार बॉल बारह, दो पहली बॉल पे छक्का था, दूसरी बॉल मिस थी, तीसरी बॉल पे छक्का था, चौथी आउट, ऐसा ही था कुछ, तो ये देख के चलिएगा। इमानुल्लाह जदरान इतना कुछ खेले नहीं है, ठीक ठाक रिकॉर्ड है, लेकिन कल दो ओवर किए थे। नजरुल्लाह जदरान है, इनका भी ठीक रिकॉर्ड है, कभी कभी गेंदबाजी भी कर लेते हैं, वैसे कर ही रहे हैं, नौ मैच में सात बार किए तो मुझे कभी कभी नहीं, काफ़ी एक बार ही कहना चाहिए, और रन्स भी ठीक ठाक किए हुए हैं। अबदुल्ला जदरान देखोगे तो इनके भी एवरेज खराब नहीं है, पच्चीस की एवरेज है, कल भी आपने देखा रन किया और दस मैच में आठ विकेटें भी हैं। टी ट्वेंटी एक इकलौता मैच जो खेले थे दो हज़ार उन्नीस में, उसमें चार ओवर करके तीन विकेटें ली और फोर्टीन रन दिए, चार ओवर पैंतीस पे तीन किए थे। मुमीन जदरान टीम के एक अच्छे खासे बॉलर हैं, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। एक मैच में तेरह रन, ओवर चार, चार ओवर अट्ठाईस पे जीरो, टी ट्वेंटी एक ही खेले थे, लेकिन ओडीडी काफ़ी खेले, यानी वनडे पचास ओवर के मैच जो होते हैं, दस मैच में one sixty nine, one sixty seven run और दस मैच में बयासी ओवर करके बीस विकेटें। जो ये बीस विकेटें हैं, दस मैच में बीस लिए हैं, तो अच्छा खासा रिकॉर्ड है, डबल विकेटें हैं इनकी, जितने मैच में खेलते हैं दो विकेटें लेते हैं, लेकिन प्रोवाइडेड वो ओडीडी मैचेज हैं। तो आपको सब इसकी टीम का पता लग गया। अब हम दूसरी टीम पे चलेंगे। तो इस टीम की बात करने से पहले आपको एक रिमाइंडर दे दूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और उस डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक पे क्लिक करोगे हमारे टेलीग्राम पे आ जाओगे। जुड़ना नहीं भूलना, सेवेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड यानी चौहत्तर हज़ार चार सौ लोग जुड़ चुके हैं।
FCD की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, इन्होंने कल एस जी एच को हरा दिया है, तो काफ़ी अच्छी तगड़ी टीम है। 138 रन किए थे और काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी थी और इनके पास कुछ स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स भी हैं जिसमें जर्मन इंटरनेशनल स्टार प्लेयर्स भी हैं, तो आपको ध्यान रख के चलना है। प्रोबेबल इलेवन की कल के हिसाब से ये होनी चाहिए, आज कुछ चेंज होगा तो मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अखलाक अहमद इनके लिए एक अच्छे बॉलर हैं। कल के मैच में इनको क्यों ओवर मिला मुझे पता नहीं है, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना। ये मैंने नोट साइड पर बनाया हुआ था। ओपनिंग पे आते हैं हसनैन कबीर, बहुत तगड़े प्लेयर हैं, पचास रन किए उन्नीस गेंद में, थोड़े हाइट में छोटे हैं लेकिन शॉर्ट में छोटे नहीं है, शॉर्ट्स लंबे मारते हैं। पचास रन उन्नीस गेंद में। फिर आते हैं एम मुदस्सर, बल्लेबाजी से सिर्फ नौ रन किए, बिल्कुल मत देखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जर्मन स्टार प्लेयर हैं, जर्मन जर्मनी के लिए खेलते हैं, तो यहाँ तो और अच्छा खेलेंगे। दो ओवर पच्चीस पे तीन, ये ऐसे प्लेयर हैं जो आपको मीडियम करते भी दिख सकते हैं और आपको स्पिन भी करते दिख सकते हैं, तो काफ़ी अच्छी चॉइस है। कल इन्होंने स्पिन करी और दो ओवर पच्चीस पे तीन लेके गए थे। मोहम्मद तैयब है एक रन और दो ओवर इकतीस पे जीरो। मोहम्मद तैयब बॉलिंग ठीक ठाक कर लेते हैं लेकिन बल्लेबाजी के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं, आप उनको ज़रूर कंसिडर करें। अब्दुल रहीम जाय है, इंपॉर्टेंट बॉलर हैं ये भी, इनकी टीम में स्पिनर्स बहुत है, ये भी स्पिनर है, दस रन किए और दो ओवर सत्ताईस पे एक। उसके बाद यासिर हयात आते हैं, ये भी स्पिनर है, तेईस रन किए और दो ओवर तेरह पे तीन, और I think left handed batsman है, अच्छे प्लेयर हैं। अखलाक अहमद सात रन तीन गेंदों में, उमार फरोज तीन रन तीन गेंदों में, तंजीम अली दो रन चार गेंदों में, जमान खान नाइन not out चार गेंदों में, बाकी दोनों की आई नहीं बल्लेबाजी। लेकिन गुलाम सैफ ने 1.4 ओवर सोलह पे तीन किए थे और काफ़ी अच्छे रहे थे बॉलिंग में। बॉलिंग के लिहाज से तो ये पांच प्लेयर इंपॉर्टेंट हो गए, छेवां चाहिए तो अखलाक अहमद और बल्लेबाजी के हिसाब से हसनैन कबीर, मोहम्मद मुदस्सर बेस्ट रहेंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको सब कुछ समझ आ गया। एक बार ऊपर से नीचे तक आपको लेके जा रहा हूँ ताकि किसी प्लेयर का स्टैट्स आपको देखना है तो आपको मिल जाए। ये हर प्लेयर का स्टैट्स है, टीम में अठारह प्लेयर हैं तो कोई हो सकता है नहीं खेलेगा, तो उस पर विस्तार में आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। बाकी यहाँ पे तो मैंने स्टैट्स दिखा ही दिए हैं, यही प्लेयर्स है, कौन क्या करता है, लेफ्ट आर्म फास्ट है, राइट आर्म फास्ट है, सब चीज़ मैंने लिख के रखी हुई है, तो ये देख के चलिएगा। तंजीम अली और तहीर अहमद में से किसी को खिलाया जा सकता है अगर टीम मौका देना चाहे। दोस्तों आप ये सारी इन्फॉर्मेशन यूज़ करके खुद से बेहतरीन टीम बनाने की कोशिश करें। मैंने आठ मिनट में आपको सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया और वही कोशिश करूंगा सबसे कम टाइम में आपको देता रहूँ। तो चैनल पर सब्सक्राइब करना ना भूलें, टेलीग्राम पर जुड़ना ना भूलें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चौहत्तर हज़ार चार सौ लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जल्दी जुड़ जाएँ। यहाँ पे आपको दिखा दूँ, एच कबीर, एस आगा, यू फरोज आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे। मुझे सबसे अच्छी चॉइस लगी एच कबीर, because ये ओपनिंग कर रहे हैं। कल के मैच में सत्रह गेंद में पचास रन किए, जिसमें अच्छे खासे चौके छक्के भी मौजूद थे। उसके बाद ये कैच आउट हो गए थे I think, तो थोड़ा ध्यान रख के चलिएगा, प्लेयर ज़रूर अच्छे हैं। एस आगा ठीक ठाक है, यू फरोज भी ठीक ठाक है, लेकिन नीचे आ रहे हैं जिस वजह से मैं प्रेफर नहीं कर रहा। बल्लेबाजी सेक्शन में अगर आप आओगे तो आपको काफ़ी प्लेयर्स मिल जाएंगे। हम इस सेक्शन पे थोड़ा बाद में आने की कोशिश करेंगे, पहले हम ऑलराउंडर पे चलेंगे जो सबसे अच्छी इंपॉर्टेंट इस मैच की पिक है, एम मुदस्सर। कल काफ़ी कम लोगों ने जिसको सिलेक्ट किया था, वाई हयात काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर का लेफ्ट हैंडेड प्लेयर हैं, बल्लेबाजी से और ओवर भी करके देते हैं। बल्लेबाजी नीचे करते हैं लेकिन दो ओवर करके देंगे, जिस वजह से लिया है।
एस रहीम जाए बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी कर सकते हैं, कल ओपनिंग करी थी आई थिंक बॉलिंग से, तो इनको भी मैंने प्रेफर किया है। एफ खान नसेरी ही मेरी फोर्थ चॉइस रहेगी। फोर्थ चॉइस क्यों? क्योंकि इन्होंने कल चार बॉल में फोर्टीन बारह रन किए दो छक्कों से और दो ओवर भी डाले और इनका रिकॉर्ड अच्छा है, मैंने आपको दिखाया, पहले दूसरी टीम के लिए खेलते थे। अगर आप इन सब की बात करोगे, इनमें के खान जदरान एक डिफरेंशियल और अच्छी चॉइस बन सकती है और किसी को ज़्यादा सजेस्ट करूंगा नहीं। टी अली भी ठीक ठाक चॉइस है, लेकिन वो बात है कि हम ज़्यादा ध्यान दें तो के खान जदरान ही बेहतर चॉइस रहेगी। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे आपके पास ऑप्शन बहुत है। सबसे पहले मैंने ले ली है जी सैफ को। जी सैफ FCD से एक इंपॉर्टेंट बॉलर और FCD इस मैच में फेवरेट है जीतने को, तो मैं उनको प्रेफर कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे आप पास ऑप्शंस बहुत है, ए जदरान, एन जदरान है। N Zadran will be a good choice for grand league, क्योंकि वो बॉलिंग करने भी आए थे दो ओवर और बल्लेबाजी करने ऊपर आए थे, तो ये भी अच्छे हो सकते हैं। लेकिन मैं जा रहा हूँ फिलहाल के लिए एम जदरान के साथ, जो कि इनके काफ़ी अच्छे बॉलर हैं। दस मैच में बीस हमने विकेटें देखी है ओडीडी में। उसके बाद ई जदरान आपके पास ऑप्शन है, जो कि अच्छे बॉलर हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एन जदरान के साथ जा रहा हूँ, एक डिफरेंशियल पिक, तो उनको मैंने पिक कर लिया। आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। तो ये वाला चॉइस थोड़ा जो है रिस्की है, लेकिन ऑफकोर्स डिफरेंशियल है तो फ़ायदा भी मिल सकता है और नुकसान भी हो सकता है। एम जदरान पहला चॉइस मेरा बल्लेबाजी में। अब ये वाला एम जदरान आपको बता दूं ओपनिंग आया था, ये भी ठीक ठाक, और नॉर्मली वन डाउन ही ओपनिंग ही आएगा, ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होता ये, और प्लेयर अच्छा है। कल के मैच में उतना कुछ खास नहीं किया, इतना अच्छा नहीं किया आप कैप्टन बना दो, लेकिन हाँ अच्छा है, आप टीम में ज़रूर ट्राई करो। अब यहाँ पे आप पास आती है सबसे अच्छी चॉइस एम तैयब, क्योंकि कल इसने दो ओवर किए थे, प्लस ये वन डाउन पे बल्लेबाजी करने आ गया था, तो ये तो आपके लिए कंप्लीट प्लेयर बन गया। अब आप पास ऑप्शंस बहुत है, आपको कौन से प्लेयर लेने हैं, आप जेड खान को ले सकते हो, आपको किसी और को लेना तो ए खान को ले सकते हो, और इन्हीं को ज़्यादा लोग लेंगे। लेकिन मैं थोड़ा डिफरेंट जाऊँगा, मैं जाऊँगा यहाँ पे आई जदरान जूनियर साथ, जो कि अपनी टीम से ओपनिंग आए थे। आई जदरान जूनियर अपनी टीम से ओपन आए, कल फेल हुए, जीरो पे गए, हो सकता है आज के दिन चलें, ओपनिंग का मौका फिर से मिले और कुछ करके जाएं, तो इनको मैंने प्रेफर किया। टीम प्रीव्यू अगर आप देखोगे, मेरी टीम का ये प्रीव्यू है, आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी यहाँ पे दिख रहा है, जिसमें आपको जुड़ जाना है। सेवेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड लोग जुड़ चुके हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन देख के ज़रूर आ जाइएगा। यहाँ पे अगर मैं आपको बता दूँ, लोगो भी चेक कर लेना, इसी में आना है। अब अगर मैं आपको बता दूं कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस, सबसे अच्छी कैप्टनसी चॉइस रहेगी Mudassar Mohammad. Vice captaincy choice सबसे अच्छी कौन सी रहेगी यहाँ पे, सबसे अच्छी रहेगी या तो वाई हयात को कर सकते हो या एस रहीम जाय को कर सकते हो। तो ये बॉलिंग ऑप्शंस भी हैं, इसलिए आपके लिए अच्छी चॉइसेस रह सकती हैं। एक डिफरेंशियल ग्रैंड लीग चॉइस चाहिए मुदस्सर मोहम्मद के साथ तो एम तैयब को कर सकते हो। मुदस्सर के साथ क्यों? क्योंकि इनको कैप्टन ट्राई कर सकते हो और इनको वाइस कैप्टन, तो अच्छा मिनी जेल कॉम्बो बनेगा। एम तैयब कल उतना अच्छा नहीं किया, लेकिन दो ओवर डाल के वन डाउन पे बल्लेबाजी आए थे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है। सुबह के चार बजे ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। उम्मीद करता हूँ आपको सब समझ आएगा और आपको अच्छा लगेगा और आप सपोर्ट ज़रूर करेंगे।